ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली उन्नीस एक दो हजार चौबीस। मीठे बच्चे, सदा खुशी में रहो और दूसरों को भी खुशी दिलाओ, यही है सब पर कृपा करना। किसी को भी रास्ता बताना यह सबसे बड़ा पुण्य है। प्रश्न, सदा खुश मिजाज कौन रह सकते हैं? खुश मिजाज बनने का साधन क्या है? उत्तर, सदा खुश मिजाज वही रह सकते जो ज्ञान में बहुत होशियार हैं, जो ड्रामा को कहानी की तरह जानते और सिमरन करते हैं। खुश मिजाज बनने के लिए सदा बाप की श्रीमत पर चलते रहो। अपने को आत्मा समझो और बाप को भी समझाते हैं, उसका अच्छी तरह मंथन करो। विचार सागर मंथन करते करते खुश मिजाज बन जाएंगे। ओम शांति। रूहानी बाप रूहानी बच्चों के साथ रूह रिहान कर रहे हैं। यह तो आत्माएं जानती हैं कि एक ही हमारा बाप है और शिक्षा भी देते हैं। टीचर का काम है शिक्षा देना, गुरु का काम है मंजिल बताना। मंजिल को भी बच्चे समझ गए हैं। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, अभी हमारा चौरासी का चक्र पूरा हुआ है, अब वापस जाना है, परंतु पाप आत्माएं मुक्ति जीवन मुक्ति में वापस जा नहीं सकती। ऐसे ऐसे विचार सागर मंथन करना है। दूसरी पॉइंट, तुम बच्चे जानते हो यह पुरुषोत्तम संगम युग है। यह भी कोई को याद रहता, कोई को नहीं, भूल जाता है। यह भी याद रहे तो खुशी का पारा चढ़ा रहे। तीसरी पॉइंट, बाप भी कहते हैं तुम्हारा खाता पुण्य का था, पाप करने से वह सौ गुणा हो जाता है और ही घाटे में आ जाएगा। पाप भी कोई बहुत बड़ा कोई हल्का होता है। चौथी पॉइंट, मेहनत बहुत करनी है। इतने जन्मों का जो हिसाब किताब है वो योग से ही चुकतो होने वाला है। विचार करना चाहिए कि हमारा योग कितना है, हमारा जन्म सतयुग के आद में हो सकेगा। पांचवी पॉइंट, दिल जानती है हमने कितनों को रास्ता बताया है, कितनों का उद्धार किया है। सब कुछ करने का समय तो नहीं है, खान पान तो सबको मिलता ही है। छठवीं पॉइंट, आत्मा इतनी छोटी बिंदी, उसमें इतना सारा पाठ भरा हुआ है। यहाँ भी बहुत हैं जो आत्मा परमात्मा को जानते नहीं, सिर्फ विकारों का संन्यास किया है, वह भी कमाल है। सातवीं पॉइंट, ज्ञान का पुस्तक एक ही गीता है। गीता है माई बाप ही आकर सबको सदगति करते हैं। मनुष्य फिर ऐसे बाप की ही ग्लानि करते हैं। शिव बाबा की जयंती है हीरे तुल्य।
ऊंच ते ऊंच भगवान ही सदगत दाता है। आठवीं पॉइंट। बाबा समझाते हैं अपनी उन्नति करते, अपनी उन्नति करने चाहते हैं तो यहाँ आकर कर सकते हो। चित्त रखे हैं हमने चौरासी जन्म कैसे लिया है। नवीं पॉइंट। तुम बच्चों को खुश मिजाज होना चाहिए। बाबा भी ड्रामा अनुसार सर्वेंट बना है। बाप कहते हैं मेरी मत पर चलो, अपने को आत्मा समझो, देह अभिमान छोड़ो। दसवीं पॉइंट। तुम आत्माएं भी सब निराकारी हो, शरीर लेकर पाठ बजाती हो। बाबा भी पाठ बजाते हैं। जो अच्छी सर्विस करेंगे उनको ही निश्चय होगा कि हम माला का दाना अवश्य बनेंगे। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य पहली पॉइंट। विचार सागर मंथन कर अपार खुशी का अनुभव करना है। औरों को भी रास्ता बताने की कृपा करनी है। संग के रंग में आकर कोई भी पाप कर्म नहीं करना है। दूसरी पॉइंट। माया के दुखों का छप्पर उठाने के लिए मिल करके कंधा देना है। सेंटर खोल अनेकों के कल्याण के निमित्त बनना है। वरदान आज बाबा ने दिया। अपने बोल की वैल्यू को समझ उसकी एकानामी करने वाले महान आत्मा भव। जैसे महान आत्माओं को कहते हैं सतवचन महाराज, तो आपके बोल सदा सदवचन अर्थात कोई ना कोई प्राप्ति कराने वाले वचन हो। ब्राह्मणों के मुख से कभी किसी को श्रापित करने वाले बोल नहीं निकलने चाहिए। इसलिए युक्ति युक्त बोलो और काम का बोलो। बोल की वैल्यू को समझो। शुभ शब्द सुख देने वाले शब्द बोलो, हंसी मजाक के बोल नहीं बोलो। बोल की एकानामी करो तो महान आत्मा बन जाएंगे। आज का स्लोगन बाबा ने दिया है, यदि श्रीमत का हाथ सदा साथ है तो सारा ही युग हाथ में हाथ देकर चलते रहेंगे। ओम शांति। आज का अव्यक्त इशारा, अव्यक्त साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। जैसे लाइट के कनेक्शन से बड़ी बड़ी मशीनरी चलती है, आप सभी हर कर्म करते कनेक्शन के आधार से स्वयं भी डबल लाइट बन चलते हो। जहाँ डबल लाइट की स्थिति है वहाँ मेहनत और मुश्किल शब्द समाप्त हो जाता है। अपनेपन को समाप्त कर ट्रस्टीपन का भाव और ईश्वरीय सेवा की भावना हो तो डबल लाइट बन जाएंगे। ओम शांति।